हेलो दोस्तों, मैं सचिन अरोड़ा एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Arora Educator के इस ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। So I hope you all are doing great, आप सब बहुत बढ़िया होंगे। आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे IBPS RRB PO clerk computer awareness के डे सेवन पर और टॉप 25 क्वेश्चंस पर। अभी तक का सफर काफी इंटरेस्टिंग रहा, जहां डे वन से लेकर डे सिक्स तक आपने हर एक सेशन को एंजॉय किया, काफी कुछ सीखने को मिला, काफी क्वेश्चंस आपने नोट डाउन भी किए, जो नए कॉन्सेप्ट्स थे वो भी आपने देखे। यही लेवल एग्जाम में आपको क्वेश्चंस का मिलता है और अगर यहां बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं तो इसका मतलब एग्जाम में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो आइए एक बार फिर से डे सेवन में टॉप 25 क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि आप कितना स्कोर कर पाते हैं। आउट ऑफ 25 आपने कितना स्कोर किया मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये videos bank, SSC, railway, GBO exams, इन सभी के लिए बेनिफिशियल रहने वाली हैं। तो let's get started. Concept wise कैसे पढ़ें? अगर आप कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ना चाहते हैं डिटेल में, बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं IBPS RRB PO clerk full computer course. Concept, MCQs, PDF, mock test, ये सब आपको यहां पर देखने को मिलेगा। ये कोर्स कब से शुरू हो चुका है? 15 मार्च से। लेटेस्ट कोर्स, लाइव टाइमिंग्स हैं 8 पीएम, वैलिडिटी है 12 months from the date of purchase. जिस दिन आप परचेस करते हैं उस दिन से 12 महीने की वैलिडिटी आपको मिल रही है। क्या इसके अलावा कोई बुक पढ़ने की रिक्वायरमेंट होगी? बिल्कुल नहीं। क्या कोई दूसरी पीडीएफ? बिल्कुल नहीं। यानी ये कोर्स अपने में सफिशिएंट है full out of full marks दिलवाने के लिए। कैसे इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें टो, टोटल वीडियो 65 प्लस हैं? आंसर है एप्पल आईओएस स्टोर की मदद से या गूगल प्ले स्टोर की मदद से आपको Arora Educator सर्च करना होगा और फिर आपको मिल जाएगा IBPS RRB PO clerk का बैच। इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहां से भी आप डायरेक्ट क्लिक करके इस कोर्स से कनेक्ट कर सकते हैं। ये फुल फ्लेज कोर्स है, यानी इसके बाद आपको कोई दूसरी वीडियो नहीं देखनी, कोई दूसरी पीडीएफ नहीं देखनी, कोई दूसरी मॉक टेस्ट आपको नहीं देने। सिर्फ इसी कोर्स को मल्टीपल टाइम्स आपको रिवाइज करना है एग्जाम तक। जब तक एग्जाम ना हो जाए तब तक जो इसमें वीडियोस दी जा रही हैं पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फिर उन्हीं वीडियोस को आप बार बार रिवाइज करिएगा, पीडीएफ को बार बार रिवाइज करिएगा। That's all. Total videos कितनी? 65 प्लस। तो आइए आज के सेशन में जो बेस्ट 25 क्वेश्चंस हैं उनको भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। प्रीवियस सेशन में क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था जिसका आंसर कई सारे कैंडिडेट्स ने सही दिया, लेकिन कई कैंडिडेट्स ने गलत भी दिया। क्वेश्चन क्या था? Cell address dollar A four in a formula in MS Excel means.
एक्सेल शीट में जो डॉलर है इसका मतलब होता है रो को लॉक करना या कॉलम्स को लॉक करना। इस डॉलर को बोलते हैं सेल रेफरेंसिंग। और एक्सेल शीट में बात करें तो सेल रेफरेंसिंग तीन प्रकार की होती हैं, रिलेटिव, एब्सोल्यूट और मिक्स्ड। रिलेटिव वो सेल रेफरेंसिंग है जिसमें कोई डॉलर का प्रयोग नहीं होता। एब्सोल्यूट वो सेल रेफरेंसिंग है जिसमें दो डॉलर्स का यूज होता है, रो के पहले भी और कॉलम के पहले भी। जबकि मिक्स्ड सेल रेफरेंसिंग वो रेफरेंसिंग है जिसमें एक डॉलर का यूज होता है, या तो रो से पहले या तो कॉलम से पहले, यानी या तो डॉलर ए फोर या ए डॉलर फोर, इनमें से कोई भी होगा तो वो मिक्स्ड सेल रेफरेंसिंग को इंडिकेट करेगा। तो इसका मतलब एक डॉलर है, तो आंसर क्या होगा? मिक्स्ड सेल रेफरेंसिंग, यानी ऑप्शन नंबर टू। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर यहां पर ये जो डॉलर है इसका मतलब आपने बताया सेल रेफरेंसिंग है, लेकिन ये डॉलर करता क्या है? डॉलर लॉक करता है सेल को या कॉलम को, जिसके साथ हम डॉलर का प्रयोग करेंगे, जिसके साथ हम डॉलर का यूज करेंगे उसको ये लॉक कर देगा। अगर रो से पहले हमने डॉलर का यूज किया तो ये रोज को लॉक कर देगा। कॉलम से पहले अगर हमने डॉलर का यूज किया तो ये कॉलम्स को लॉक कर देगा डॉलर साइन। समझ में आ गया? तो सेल रेफरेंसिंग का मतलब डॉलर। सेल रेफरेंसिंग कितने तरीके की? तीन तरीके की, रिलेटिव, एब्सोल्यूट और मिक्स्ड। नेक्स्ट, ये रहा आज के सेशन का पहला क्वेश्चन। पढ़िए और बताइए इसका आंसर क्या है। As of June 2023, the dash supercomputer is the fastest supercomputer in India, having been ranked 75th fastest in the world. जून 2023 तक डैश सुपर कंप्यूटर भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है, जिसे दुनिया में सेवेंटी फिफ्थ सबसे तेज स्थान दिया गया है। इंडिया का सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर और जो दुनिया का सेवेंटी फाइव रैंक पे है उसका नाम बताइए। परम सिद्धि एआई, परम प्रवेगा, परम गंगा, परम शक्ति या ऐरावत। बिल्कुल सही, इंडिया का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है ऐरावत, यानी option number fifth is the right one. India का सबसे तेज चलने वाला जो सुपर कंप्यूटर है वो क्या है? ऐरावत। लेकिन दुनिया का सबसे तेज, world's fastest super computer is Frontier. किसने डेवलप किया? अमेरिका ने। लेकिन जर्मनी ने पूरी तैयारी कर ली है अमेरिका के फ्रंटियर को पीछे छोड़ने की और डेवलप कर रहा है एक नया सुपर कंप्यूटर जिसका नाम है जुपिटर।
तो अब जो अपकमिंग सुपर कंप्यूटर होगा जिसकी जानकारी अभी से दे दी गई है, 2024 तक एंड 2024 तक, दिसंबर तक ये पूरा हो जाएगा और अनाउंस कर दिया जाएगा कि अब सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर बन के तैयार है। किस कंट्री ने बनाया? जर्मनी ने। नाम क्या रहा? जुपिटर, जिस पर काम चल रहा है, जो अपकमिंग है। Clear? Very good. If you wish to extend the length of the network without having the signal degrade, you would use. यदि आप सिग्नल को खराब किए बिना नेटवर्क की लंबाई बढ़ाना चाहते हैं तो आप किसका प्रयोग करेंगे? नेटवर्क की लेंथ को बढ़ाना चाहते हैं और यह भी नहीं चाहते कि सिग्नल भी कम हो, आप सिग्नल भी बनाए रखना चाहते हैं, वो भी बढ़िया सिग्नल्स, और चाहते हैं कि इंटरनेट की वाईफाई की रेंज भी प्रॉपर आती रहे। किसका यूज करेंगे? रिपीटर का। तो रिपीटर का काम ही यही होता है कि लेंथ को इंक्रीज करना बिना सिग्नल्स को डिग्रेड किए, सिग्नल्स भी बढ़िया चले और लेंथ भी बढ़िया रहे, रिपीटर का use. Next, it is used for the connection of external peripherals to a computer. It has been developed by Intel in collaboration with Apple. इसका उपयोग बाहरी उपकरणों को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए किया जाता है। इसे एप्पल के सहयोग से इंटेल द्वारा विकसित किया गया। किसने डेवलप किया? एप्पल ने। किसकी मदद से? इंटेल की मदद से। और इसका प्रयोग क्यों करते हैं? पेरिफेरल्स को जोड़ने के लिए। पेरिफेरल डिवाइसेस का मतलब जो कंप्यूटर के आसपास डिवाइसेस होती हैं, जैसे प्रिंटर, स्कैनर, इनको अगर हमें कनेक्ट करना है तो इसके लिए किसका प्रयोग करेंगे? यूएसबी का, एचडीएमआई का, वीजीए का, थंडरबोल्ट या फिर RJ45। करेक्ट आंसर है थंडरबोल्ट। ये वो पेरिफेरल कनेक्टर है, ये वो केबल है जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, हम एक्सटर्नल कंप्यूटर्स को कंप्यूट अपने कंप्यूटर से, एक्सटर्नल डिवाइसेस को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं। और ये किसके द्वारा बनाया गया? एप्पल के द्वारा। किसके सहयोग से? Developed by Intel in collaboration with Apple, यानी एप्पल और इंटेल ने मिलकर ये टेक्नोलॉजी बनाई, that is called Thunderbolt. Very good. It is a powerful word processor that lets you to create a stunning document and comes included with most Apple devices. यह एक शक्तिशाली वर्ड प्रोसेसर है जो आपके शानदार दस्तावेज बनाने की सुविधा देता है। अगर आपको कोई दस्तावेज बनाने हैं, कोई डॉक्यूमेंट बनाने हैं, तो ये आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा और अधिकांश एप्पल डिवाइस के साथ ये आता है। तो एप्पल का जो वर्ड प्रोसेसर है उसका नाम क्या है? पेजेस, यानी आंसर होगा option number 2, that is Pages.
एप्पल का जो वर्ड प्रोसेसर है उसका नाम पेजेस है। एप्पल का जो स्प्रेडशीट पैकेज है उसका नाम नंबर्स है। और एप्पल का जो प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है उसका नाम कीनोट है। Great. Next, what is the keyboard shortcut to perform redo operation in MS PowerPoint? हम जानते हैं पावर पॉइंट में रीडू ऑपरेशन करने के लिए किस शॉर्टकट का यूज करते हैं? कंट्रोल वाई का। और अंडू करने के लिए किसका यूज करते हैं? कंट्रोल जेड का। Next, dash was the first version of Microsoft Windows to include task bar, start button and internet access. Very popular question. Windows का वह पहला संस्करण यानी वर्जन कौन सा था जिसमें टास्क बार लॉन्च किया गया, जिसमें स्टार्ट बटन लॉन्च किया गया, जिसमें इंटरनेट का इस्तेमाल सबसे पहले किया गया? वो विंडोज का पहला वर्जन कौन सा था? दैट इज विंडोज 95, जिसमें सबसे पहले टास्क बार का ऑप्शन दिया गया, जिसमें स्टार्ट बटन लॉन्च किया गया जो बहुत फेमस भी रहा। विंडोज 8 में स्टार्ट बटन को हटाया भी गया, जिसमें काफी आलोचना भी हुई माइक्रोसॉफ्ट की। 8.1 में दोबारा से स्टार्ट बटन को लॉन्च किया मजबूरी में कि नहीं, यूजर को पसंद ही नहीं आ रहा है, तो यूजर को जो चीज पसंद नहीं आएगी है ना, उसको तो फिर से वापस से लाया जाएगा या उसको हटाया जाएगा एज पर दी विश। और इंटरनेट का सबसे पहला यूज किसमें किया गया? विंडोज 95 में। Next, dash first launch the internet in India. India में इंटरनेट सबसे पहले किसने लॉन्च किया? ऑन अगस्त 15 1995 को। तो इंडिया में जो इंटरनेट आया वो कब आया? 15 अगस्त 1995। And dash was the first ISP of the world. और दुनिया की पहली आईएसपी यानी दुनिया का पहला इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कौन सा है ये बताइए। और इंडिया में जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है वो कौन सा है सबसे पहला, ये बताइए। आंसर क्या होगा? इंडिया के केस में वीएसएनएल, विदेश संचार निगम लिमिटेड, और दुनिया के केस में यानी वर्ल्ड के केस में टेलीनेट। तो आंसर बन गया option number 3, VSNL and Telnet. VSNL जिसका नाम बदल के टाटा कम्युनिकेशंस कर दिया गया है, ये इंडिया का सबसे पहला इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर रहा। जबकि भारत में, सॉरी, जबकि दुनिया में जो इंटरनेट की सेवाएं थी वो किसने सबसे पहले प्रदान करी? टेलीनेट नाम की ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। Next, In MS PowerPoint 2021 which of the following menu has the spelling option? बताइए MS PowerPoint 2021 में निम्नलिखित में से किस मेन्यू में वर्तनी विकल्प अवेलेबल है? स्पेलिंग, थेसोरस, ये सारे ऑप्शंस कहां देखने को मिलते हैं? रिव्यू टैब के अंदर। Very good, the correct answer is option number two, review. जब हम रिव्यू टैब पर क्लिक करते हैं एमएस वर्ड में, एक्सेल में या पावर पॉइंट में, तो स्पेलिंग और थेसोरस ये दो ऑप्शंस हमें देखने को मिलते हैं प्रूफिंग टैब के अंदर। रिव्यू टैब के अंदर प्रूफिंग टैब और प्रूफिंग टैब में स्पेलिंग और थेसोरस। सिर्फ स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट की बताइए या फंक्शन की बताइए, F7। Thesaurus की फंक्शन की बताइए, shift plus F7 for the thesaurus. Thesaurus का मतलब antonym and synonyms of the word. अगर हमें किसी भी वर्ड के एंटोनिम्स चाहिए या सिनोनिम्स चाहिए तो हम थेसोरस की मदद से उसको फाइंड आउट करते हैं। Next, which of the following can be used to reload the current page ignoring cache content in? मतलब क्या रहा है, which of the following can be used to reload the current page. Current page को रीलोड करने की शॉर्टकट की क्या है? Ignoring the cache content. Cache सामग्री को अनदेखा करते हुए, कैशे को अनदेखा करते हुए वर्तमान पृष्ठ को पुनः लोड करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाएगा? F5 का जी नहीं, F5 तो होता है रिफ्रेश के लिए, तो रीलोड के लिए क्या होगा? शिफ्ट F5 या कंट्रोल F5। Shift के साथ F5 भी रीलोड करता है और कंट्रोल के साथ F5 भी रीलोड करता है। तो क्या यहां पर शिफ्ट F5 है? जी हां। क्या कंट्रोल F5 भी दिया है? नहीं, यानी correct answer is shift plus F5। लेकिन याद दोनों रखिएगा, कंट्रोल F5 और shift F5। Reload your current page ignoring the cache content. Cache content को इग्नोर करते हुए आपके पेज को, आपके वेब पेज को रीलोड करने का काम किस शॉर्टकट की का है? शिफ्ट F5 या control F5। Next, what is the RAM memory slot on a laptop called? Laptop पर रैम मेमोरी स्लॉट को क्या कहा जाता है? VGA, MIDI, HDMI, PCB या डिम?
रैम मेमोरी आप जानते हैं टेम्परेरी है, वोलेटाइल इन नेचर है। रैम की बात करें तो फास्टेस्ट मेमोरी में भी आती है ये। रजिस्टर सबसे तेज, फिर कैशे, फिर रैम, यही हायरार्की होती है। तो रैम मेमोरी क्या करती है, जो करंट डेटा है जिस पर हम करंट में काम कर रहे हैं उसके डेटा को स्टोर करती है टेम्परेरी बेसिस पर। और रैम जितनी ज्यादा होगी क्या कंप्यूटर उतना ही स्मूथ चलेगा, क्या डिवाइसेस उतनी ही स्मूथ चलेंगी? जी हाँ, ये बात वैलिड है। और रैम जिस स्लॉट में लगाई जाती है हमारे कंप्यूटर में, that is called DIMM slot, यानी डुअल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल। तो करेक्ट आंसर हो गया DIMM, dual inline memory module. Examination के प्रोस्पेक्टिव से डिम की फुल फॉर्म भी एग्जाम में आती है। देखिए आपको इस इमेजेस में रैम लगी दिख रही होंगी। ये रैम जिस स्लॉट में लगाई जाती है उनको क्या बोलते हैं, डिम। और डिम की फुल फॉर्म क्या है, डुअल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल। यही तो क्वेश्चन में पूछ रहा था कि लैपटॉप पर या कंप्यूटर पर रैम मेमोरी स्लॉट को क्या बोलते हैं, जिसमें रोम लगाई, जिसमें रैम लगाई जाती है उस स्लॉट को क्या बोलते हैं। तो आंसर क्या है, DIMM slot, dual inline memory module. Next, it is a computer network administrator administration software utility used to test the reachability of a host on an internet protocol network. यह एक कंप्यूटर नेटवर्क प्रशासन सॉफ्टवेयर उपयोगिता है जिसका उपयोग इंटरनेट प्रोटोकॉल यानी आईपी नेटवर्क पर होस्ट की पहुंच को परीक्षण करने के लिए किया जाता है। तो इंटरनेट के ऊपर नेटवर्क आ रहा है या नहीं आ रहा, ये टेस्ट करने के लिए किसका यूज करेंगे, पिंग का। यानी करेक्ट आंसर क्या होगा, ping is the correct one. Ping command की मदद से हम ये पता लगा पाते हैं कमांड प्रॉम्प्ट में कि नेटवर्क कनेक्शन आ रहा है या नहीं, पैकेट्स ट्रांसफर हो रहे हैं या नहीं, पैकेट्स का लॉस तो नहीं हो रहा। ये पिंग कमांड की मदद से पता चलता है। पिंग की फुल फॉर्म भी काफी इंपॉर्टेंट है नेटवर्किंग में, दैट इज पैकेट इंटरनेट और इंटरनेटवर्क गोफर। याद रखिएगा, पिंग मींस पैकेट इंटरनेट और internetwork groper, that is the full form of ping. Next, among these which is not considered as hard drive data cable? Very very famous question. इनमें से किसे हार्ड ड्राइव डेटा केबल नहीं माना जाता? हम लोग जानते हैं जो हमारी हार्ड डिस्क होती है वो मदरबोर्ड से कनेक्टेड होती है with the help of cables, with the help of buses, तो क्वेश्चन ये उठता है कि हार्ड डिस्क जिस केबल से कनेक्टेड होती है उसे क्या बोलते हैं? साटा केबल, पाटा केबल सही है, साटा भी सही है, पाटा भी सही है, आईडीई ये भी सही है, SCSI small computer system interface ये भी सही है, एचडीएमआई गलत है, हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस जिसका यूज ऑडियो वीडियो पर्पस से करते हैं। तो आंसर क्या होगा? Which is not considered as the hard drive data cables, जो हार्ड ड्राइव या हार्ड डिस्क डेटा केबल से रिलेट नहीं है वो है आपकी HDMI cable. Great. Next, originally BIOS firmware was stored in, मूल रूप से जो बायोस फर्मवेयर है वो कहां संग्रहित होता है? बायोस का मतलब basic input output system, firmware का मतलब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन, वो इंस्ट्रक्शंस जो रोम में लिखे जाते हैं उन्हें फर्मवेयर कहते हैं। रोम में लिखे गए इंस्ट्रक्शंस को ही फर्मवेयर के नाम से जानते हैं, जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन है। इसका मतलब originally BIOS firmware was stored in, BIOS firmware कहां स्टोर होगा? रोम में। क्या रोम को फ्लैश मेमोरी भी बोल सकते हैं? जी हां, जब हम बात करते हैं ईईपी रोम की, electrically erasable programmable read only memory, तब हम वहां पर बात करते हैं किसकी? फ्लैश मेमोरी की। तो इसका मतलब रोम कहें या लेटेस्ट वाली रोम, ईईपी रोम या फ्लैश मेमोरी कहें, बात एक ही है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? रोम एंड फ्लैश मेमोरी, यानी ऑप्शन वन एंड टू, यानी option number fifth is the correct one. समझ में आया? बायोस का काम क्या है? कंप्यूटर को बूट करना, और कंप्यूटर को बूट करने के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होती है? रोम की, फ्लैश मेमोरी की। तो BIOS firmware was stored in where? ROM and flash memory. ROM भी बोल सकते हैं, फ्लैश मेमोरी भी बोल सकते हैं, यानी one and two both are the correct one. Next, digital camera which is used for capturing the picture is considered as which type of device? क्या रहा है? डिजिटल कैमरा जिसका उपयोग चित्र खींचने के लिए किया जाता है, किस प्रकार का उपकरण माना जाता है? डिजिटल कैमरा जिससे हम फोटो खींचते भी हैं और इसका आउटपुट भी तुरंत जनरेट हो जाता है, यानी ये इनपुट भी है और आउटपुट भी है। हमने फोटो खींची और उसका डिस्प्ले भी तुरंत आ गया मॉनिटर पर, स्क्रीन पर। तो मॉनिटर और स्क्रीन यानी आउटपुट, और जो डिजिटल कैमरे की मदद से हमने पिक्चर क्लिक करी दैट इज इनपुट, यानी बोथ इनपुट एंड आउटपुट, यानी first and second only, that is the right answer.
समझ में आया? अब इस केस में कुछ कैंडिडेट्स इनपुट लगा देते हैं, कुछ कैंडिडेट्स सिर्फ आउटपुट लगा देते हैं। प्रोसेसिंग तो हो ही नहीं सकता ना। Digital camera is not a processing device, क्योंकि प्रोसेसिंग के लिए आईसी होती है, सीपीयू होता है, इंटीग्रेटेड सर्किट होती है, चिप्स होती हैं, है ना, वो प्रोसेस करते हैं चीजों को। Next, F6 function key is used for. वैसे तो बहुत सारी फंक्शन कीज होती हैं, F1, F2, F3, F4, F5, F6 से लेकर F12 तक। Fn नाम की भी एक फंक्शन की होती है। तो कह रहा है जो F6 function की है उसका उपयोग किस लिए करते हैं? F6 का यूज करते हैं URL को सिलेक्ट करने के लिए या URL पर कर्सर को प्लेस करने के लिए। तो आंसर क्या होगा? Select the address bar. Address bar कहें, URL कहें, बात एक ही है। तो answer is to select the address bar of the browser. Browser के एड्रेस बार या URL को सर्च करने के लिए, सिलेक्ट करने के लिए या उस पर कर्सर पहुंचाने के लिए F6 function की का यूज करते हैं। ये आप प्रैक्टिकली करके भी देख सकते हैं। ब्राउजर ओपन करिए, कोई भी ब्राउजर, और F6 करिए। जैसे ही F6 करेंगे जो कर्सर होगा वो आपके ब्राउजर के URL यानी एड्रेस बार पे पहुंच जाएगा ऑटोमेटिकली, और फिर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। To select the address bar is the right one. Next, what is it called when you are rerouted from your requested internet site to another undesired site? जब आप अपनी अनुरोधित इंटरनेट साइट से किसी अन्य अवांछित साइट पर पुनः भेजे जाते हैं तो उसे क्या बोलते हैं? मतलब क्या है इसका? सपोज करिए कि आपने गूगल पे कुछ सर्च किया, आपने सर्च किया और उसने कोई वेबसाइट आपको दे दी, आपने उस पर क्लिक किया, जिस वेबसाइट पर जाना था आप उस वेबसाइट पर ना जाकर किसी दूसरी वेबसाइट पर पहुंच गए, क्योंकि उसने रीडायरेक्ट कर दिया किसी गलत वेबसाइट पर और आपका कंप्यूटर हैक हो गया। इसे क्या बोलेंगे? This is called pharming. इस तरीके के अटैक को फार्मिंग अटैक की कैटेगरी में रखते हैं और ये फार्मिंग बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। जब भी आपको कोई लिंक दिया हो और आप उस लिंक पर क्लिक करके किसी दूसरी गलत वेबसाइट पर पहुंच जाएं, कोई हैकिंग वाली साइट पर पहुंच जाएं जहां से आपके कंप्यूटर की सारी इंफॉर्मेशन हैक हो जाए, करप्ट हो जाए आपका कंप्यूटर, तो इस तरीके के स्कैम को क्या बोलते हैं? Pharming. Clear? Next, Which is the software that translate and execute a high level language program one line at a time? वह कौन सा सॉफ्टवेयर है जो उच्च स्तरीय भाषा प्रोग्राम को एक समय में एक पंक्ति का अनुवाद और निष्पादित करता है? कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर, एग्जीक्यूटर या नन ऑफ these. हम जानते हैं कि जब भी हम बात करते हैं ट्रांसलेटर की या डीबगर की तो हमारे सामने तीन नाम आते हैं। कौन कौन से? कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर। लेकिन जब हम बात करते हैं डीबग करने की लाइन बाय लाइन, तो आंसर क्या आता है? इंटरप्रेटर, जो एक एक लाइन करके हमारे प्रोग्राम को डीबग करेगा, one line at a time, interpreter. All at once, एक साथ कन्वर्ट करने का काम कंपाइलर। कंपाइलर और इंटरप्रेटर दोनों ही सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करते हैं, यानी सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं। डिफरेंस सिर्फ इतना है, कंपाइलर एक साथ ये काम करेगा और इंटरप्रेटर वन बाय वन करके ये काम करेगा। Next, which type of security is provided by HTTPS? HTTPS का मतलब hyper text transfer protocol secured. HTTPS द्वारा किस प्रकार की सुरक्षा प्रदान की जाती है? HTTPS हम लोग उस वेबसाइट में देखते हैं जहां पर हमारी ट्रांजैक्शन हो रही है, जहां पैसे का लेन देन है, वहां पर ऑटोमेटिकली जो है वो HTTPS बन के आ जाता है, यानी लॉक बन के आ जाता है। तो हम समझ जाते हैं कि ये जो वेबसाइट है वो कैसी है, प्रोटेक्टेड है। और ये प्रोटेक्टेड वेबसाइट किसकी मदद से आती है? दो चीजों की मदद से। HTTPS का मतलब TLS, ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी, और SSL, सिक्योर्ड सॉकेट लेयर। तो आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन टू एंड थ्री, यानी option fifth is the correct one. अब आइए एक बार समझ लेते हैं, जब किसी वेबसाइट को हमें प्रोटेक्ट करना होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि इस इस वेबसाइट पर या इस एप्लीकेशन पर कोई लेन देन हो रहा है पैसे का, तो हम जानते हैं हैकर आएगा और इसमें पूरी कोशिश करेगा इसको ब्रेक करने की, हम ये मान के चलते हैं। तो हम पहले से ही उस वेबसाइट को क्या करते हैं, सर्टिफिकेट के माध्यम से सिक्योर बना लेते हैं वाया HTTPS। अब HTTPS में दो तरीके की प्रोटोकॉल्स का प्रयोग करते हैं। पहले करते थे SSL का प्रयोग, सिक्योर्ड सॉकेट लेयर का, जिसको हैकर ने अच्छे तरीके से स्टडी करी, पढ़ा, समझा और इसको ब्रेक कर लिया। जब SSL से बात नहीं बनी तो इसके अबव एक काम किया गया और एक नई सिक्योरिटी लॉन्च की गई, that is called TLS, transport layer security. आज के समय में HTTPS टीएलएस नामक सिक्योरिटी का यूज करता है हमारे डेटा को सुरक्षित रखने के लिए। पहले किसका यूज करता था? एसएसएल का। अब किसका यूज करता है? टीएलएस का। तो इस वजह से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बना, TLS and SSL which is used for the security purpose in HTTPS. Very good. RAM speed is measured in dash and today most RAM is called. बताइए रैम की गति किसमें नापी जाती है या किसमें मापी जाती है, और आज अधिकांश रैम को क्या कहा जाता है? आप मार्केट में गए, आपको रैम लेनी है, खरीदनी है, क्या बोलेंगे? क्या दे दो? रैम दे दो या कोई और भी टर्म है? तो रैम की स्पीड नापते हैं हर्ट्ज में, यानी मेगा हर्ट्ज भी हो सकता है, हर्ट्ज भी हो सकता है। तो ऑप्शन या तो फर्स्ट होगा या थर्ड होगा। आरपीएम होगा नहीं, क्योंकि आरपीएम स्पीड किसकी होती है? हार्ड डिस्क की। आरपीएम में हार्ड डिस्क की स्पीड को मेजर करते हैं, तो आरपीएम होगा नहीं। Millions of cycle per second ये भी हो सकता है, क्योंकि रैम की जो स्पीड है वो साइकिल्स पर भी डिपेंड करती है, तो सेकंड ऑप्शन भी हो सकता है। अब बताइए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड इनमें से क्या होगा? लेकिन रैम को हम लोग क्या बोलते हैं आजकल? DDR, double data rate, DDR one, DDR two, DDR three, DDR four, DDR five. जब रैम लेने जाते हैं तो वो पूछता है कौन सी रैम चाहिए, डीडीआर वन चाहिए, डीडीआर टू चाहिए, डीडीआर थ्री चाहिए, फोर चाहिए या फाइव चाहिए। तो इसका मतलब RAM is called DDR, DDR लिखा है ऑप्शन नंबर वन में, और RAM speed is measured in megahertz, ये भी सही है, यानी option one is the correct one. Firmware हो नहीं सकता, फ्लैश मेमोरी हो नहीं सकता, तो इसका मतलब आंसर क्या बनेगा? मेगाहर्ट्ज और DDR. Next, creeper program. Creeper क्या है? पहला वायरस है ना, जानते होंगे आप लोग। The very first virus is creeper, the very first boot sector virus is brain. Creeper program often regarded as the first virus was created in 1971, जिसे 1971 में बनाया गया, किसके द्वारा? बाई क्रीपर प्रोग्राम, जिसे अक्सर पहला वायरस माना जाता है, 1971 में किसके द्वारा बनाया गया? चार्ल्स बेबेज जी नहीं, एलन ट्यूरिंग जी नहीं, टिम बर्नर्स ली जी नहीं, Bob Thomas yes. The correct answer is option number four, Bob Thomas, जिन्होंने क्या बनाया? पहला वायरस क्रीपर, कब? 1971 में। और पहला बूट सेक्टर वायरस ब्रेन किसने बनाया? अमजद फरूक अलवी, पाकिस्तानी ब्रदर्स अमजद अलवी और Farooq Alvi. Next, TCP and UDP operates in which layer of OSI model? TCP और यूडीपी ओएसआई मॉडल के किस परत पर काम करती है? हम जानते हैं ओएसआई मॉडल में सेवन लेयर्स होती हैं। टीसीपी और यूडीपी किस पर काम करती है? ट्रांसपोर्ट लेयर पर। यानी आंसर क्या होगा? Option number four. Transport layer is called the heart of all the layers. सभी लेयर्स की जो दिल है, है ना, that is called the transport layer, सबसे इंपॉर्टेंट लेयर। क्योंकि टीसीपी क्या है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और यूडीपी क्या है? User datagram protocol. TCP क्या है? Connection oriented protocol. UDP क्या है? Connection less protocol. और ट्रांसपोर्ट लेयर का काम क्या होता है? ट्रांसपोर्टेशन करने का, लोडिंग अनलोडिंग का, जो वो किसके मदद से करती है? टीसीपी और यूडीपी की मदद से। Very good. In MS Excel 365 which shortcut key is used to open the macro dialog box? MS Excel 365 में मैक्रो डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? मैक्रोज, जिसका यूज करते हैं रिकॉर्डिंग पर्पज से, है ना। आप जानते हैं कि रेपिटेटिव टास्क को अगर हमें रिकॉर्ड करना है तो macro is the best option in MS Word, Excel और पावर पॉइंट। ये हमें किस टैब में देखने को मिलता है? व्यू टैब के अंदर। और बात करें मैक्रोस की तो इसकी शॉर्टकट की है ऑल्ट प्लस एफ एट, यानी second option is the correct one. Macros को बनाया जाता है किस लैंग्वेज की मदद से? विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशन की मदद से या वीबी की मदद से। Next, which among these is a false statement for Trojan horse? ऐसे ही क्वेश्चन ज्यादातर मिलते हैं कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, तो ये तभी बता पाएंगे जब कॉन्सेप्ट की नॉलेज होगी। पढ़ो और बताओ इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स है। Trojan horse does not replicate itself, ये तो सही है। ट्रोजन हॉर्स क्या रेप्लिकेट करता है, अपनी कॉपीज बनाता है? जी नहीं, तो बिल्कुल सही statement. Trojan horse does not replicate itself valid है। स्टील द इंफॉर्मेशन, क्या ट्रोजन हॉर्स इंफॉर्मेशन को स्टील करने चुराता है? जी हां। Appears harmless but is in fact malicious, ये दिखने में बड़ा शरीफ दिखता है, हार्मलेस दिखता है, लेकिन होता है बड़ा खतरनाक, यानी मैलिशियस, ये बात भी सही है। I love you is a Trojan horse, I love you एक प्रकार का ट्रोजन हॉर्स है, यस, बहुत ही फेमस रहा जो ट्रोजन हॉर्स है, that is called I love you.
Firewall removes a Trojan horse. क्या फायरवॉल सक्षम है ट्रोजन हॉर्स को रिमूव करने के लिए? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। ट्रोजन हॉर्स फायरवॉल के द्वारा रिमूव नहीं किया जा सकता। मींस ये स्टेटमेंट हो गया फॉल्स। क्या पूछा था, कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है? तो firewall removes a Trojan horse, this statement is false. Next, in dash datagram introduce the world's first SSD named as. Dash में डेटाराम ने दुनिया का पहला एसएसडी सॉलिड स्टेट ड्राइव पेश किया जिसका नाम डैश है। एसएसडी हार्ड डिस्क से बेहतर टेक्नोलॉजी मार्केट में अवेलेबल है एसएसडी सॉलिड स्टेट ड्राइव, जो कई गुना फास्टेस्ट है in comparison to the hard disk. और हार्ड डिस्क से अगर हम एसएसडी का कंपैरिजन करें तो हार्ड डिस्क एक मैग्नेटिक डिस्क है, है ना, आप जानते हैं, जबकि एसएसडी एक तरीके की फ्लैश मेमोरी है। तो इसकी लाइफ भी बढ़ गई क्योंकि इसमें रोटेट जैसा कुछ है नहीं, तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी इसकी क्या हो गई, इंक्रीज। पहली जो एसएसडी थी उसका नाम क्या था? Bulk core. कब डेवलप की गई? 1976 में, यानी first option is the correct one. In 1976 Dataram introduced the world's first SSD. Dataram company के द्वारा पहली एसएसडी इंट्रोड्यूस की गई, जिस एसएसडी का नाम क्या था? Bulk core. Clear? Very good. Next, in dotted decimal notation dash an IP version 4 comma an IP version 4 address is represented by using exactly dash dot symbols and dash octet. बिंदीदार दशमलव नोटेशन में एक आईपी संस्करण 4 पते को बिल्कुल डैश डॉट प्रतीकों और डैश ऑक्टेट का उपयोग करके दर्शाया जाता है। बताइए, क्वेश्चन पूछ रहा है IPv4 एड्रेस के बारे में। IPv4 जो 32 बिट का होता है, जानते हैं कितने डॉट लगे होते हैं? 3 डॉट। कितने ऑक्टेट होते हैं टोटल? 4 ऑक्टेट। तो यही पूछ रहा था कि डॉट की संख्या कितनी है? 3, और ऑक्टेट की संख्या कितनी है? 4। यानी आंसर क्या हो गया? 3,4। कैसे, जरा चेक करिए। जो हमारे आईपी एड्रेस होते हैं उनकी ऑक्टेट की रेंज 0 से 255 के बीच में होनी चाहिए, है ना, जो कि होती है। आप देख रहे हैं 255 के अंदर ही है सब, तो यानी ये वैलिड आईपी एड्रेस है।
डॉट वन। इस आईपी एड्रेस की बात करें तो कितने ऑक्टेट हैं? 192 पहला ऑक्टेट, 168 दूसरा ऑक्टेट, 100 तीसरा ऑक्टेट, 1 चौथा ऑक्टेट। डॉट कितने हैं? तीन। डॉट डॉट डॉट, यही तो पूछ रहा था कितने डॉट और कितने ऑक्टेट, तीन डॉट और चार ऑक्टेट। तो आउट ऑफ 25 आपने कितना स्कोर किया कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये रहा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे, एक बार पढ़िए और कमेंट में बताइए इसका आंसर क्या होगा। एमएस ऑफिस 365 जो कि ऑनलाइन वर्जन है एमएस ऑफिस का, इसमें strike through, superscript, subscript, small caps, ये किसके पार्ट है? फॉन्ट स्टाइल के, font name, font face, font preview या फॉन्ट इफेक्ट, क्या है ये? अगर आपको पता हो तो बिल्कुल कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर। मैं एक्सप्लेन करूंगा इस आंसर को नेक्स्ट सेशन में। कैसा लगा आपको आज का सेशन? पसंद आया हो तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कंप्यूटर को बेसिक से एडवांस लेवल तक कवर अप करना with full concepts, with full MCQs topic wise in detail, तो ज्वाइन करिएगा लेटेस्ट कोर्स, और इसके लिए Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिएगा गूगल प्ले स्टोर या आईओएस स्टोर की मदद से। किसी भी कंफ्यूजन के रिगार्डिंग व्हाट्सएप कर सकते हैं दिए गए नंबर पे, या कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। That's all for today guys, बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के साथ। Till then bye bye and take care.